नमस्कार, स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News और मैं रानी गुप्ता आपके साथ। इस वक्त की दो बड़ी खबर सामने आ रही है, इन दोनों ही खबरों को हम आपको विस्तार से बताते हैं। दरअसल पहली खबर की बात करें तो BJP सांसद locket chatterjee ने Mamata Banerjee सरकार पर बड़ा हमला बोला है और उनका कहना है कि जो पश्चिम बंगाल में पंचायत चुनाव हो रहे थे उस दौरान जिस तरीके से हिंसा हुई है, खासकर महिलाओं के साथ जो अत्याचार हुआ है, आज उस पर खामोश होकर के ये लोकतंत्र की बातें करते हैं। ये मणिपुर पर सवाल पूछ रहे हैं, लेकिन राजस्थान, पश्चिम बंगाल और इसी के साथ ही छत्तीसगढ़ में जब महिलाओं के खिलाफ अत्याचार होते हैं तो यही विपक्ष गूंगा और बहरा हो जाता है। तो वहीं दूसरी बड़ी खबर की बात करें तो मणिपुर में लगातार शांति बहाली की कोशिश की जा रही है। इस बीच 40 विधायकों ने प्रधानमंत्री Modi को खत लिखा है। इसमें 6 मांगे की गई है और कहा गया है कि इन मांगों को मानने से राज्य में शांति बहाल होगी। इसमें सबसे जो अहम मांग है वो है राज्य में NRC लागू करना। इसी के साथ ही जो विदेशी फंडिंग होती है और अवैध तरीके से जो हथियार लाए जाते हैं, इन तमाम चीजों को लेकर के जांच की मांग भी प्रधानमंत्री Modi के पास रखी गई है इन 40 विधायकों के द्वारा। साथ ही इनका यह कहना है कि अगर इन मुद्दों पर सरकार ध्यान दे और जो मांग की गई है इस खत में उस पर विचार करे तो मणिपुर में शांति आसानी से बहाल हो सकती है। बता दें, जहां मणिपुर को लेकर के देश में अशांति फैली हुई है और लगातार विपक्ष भी इसमें राजनीति करने को लगातार आतुर है और बार-बार इस मुद्दे को उठा रहा है और ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि मणिपुर के मुद्दे को लेकर के सरकार जो है वो नाकाम रही है और मणिपुर को संभाल नहीं पा रही है। हालांकि गृह मंत्री Amit Shah हो या फिर खुद प्रधानमंत्री Modi हो, मणिपुर के एक-एक मोमेंट पर नजर बनाए हुए हैं ताकि राज्य में शांति बहाल की जा सके। लेकिन विपक्ष सिर्फ और सिर्फ इस मुद्दे को लेकर के भी राजनीति करता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि जहां पर Congress की सरकार है वहां पर भी इस तरीके की चीजें देखने को मिल रही है, महिलाओं के ऊपर अत्याचार देखने को मिल रहा है, लेकिन वहां पर यही विपक्ष आंख मूंद लेता है। आपको बता दें कि आज सदन में लगातार हंगामा जारी है। अविश्वास प्रस्ताव को लेकर के विपक्ष जो है वो हंगामा कर रहा है और इस बीच तमाम BJP के जो सांसद हैं वो अपनी बातें रख रहे हैं। और आज BJP के सांसद locket chatterjee की बोलने की बारी थी और इस दौरान उन्होंने एक-एक करके विपक्ष की धज्जियां उड़ाई। इसी के साथ ही उन्होंने न सिर्फ इंडी अलायंस पर निशाना साधा बल्कि ममता सरकार पर भी निशाना साधा है। आपको बता दें कि locket chatterjee जो है वो पश्चिम बंगाल से आती हैं और ऐसे में उन्होंने पश्चिम बंगाल में महिलाओं को लेकर के क्या स्थिति है, किस तरीके से Mamata Banerjee जो कि एक खुद महिला मुख्यमंत्री हैं, उनके शासनकाल में आज बंगाल की क्या स्थिति है, इन तमाम चीजों को लेकर के उन्होंने ममता सरकार से सवाल पूछ डाला। आपको बता दें, BJP सांसद locket chatterjee ने ममता सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि पश्चिम बंगाल पंचायत चुनाव के बाद महिलाओं पर अत्याचार करने वाले लोग आज लोकतंत्र की बातें करते हैं। आज बंगाल में 30% की राजनीति चलती है, दुर्गा पूजा विसर्जन पर राजनीति होती है, सरस्वती पूजा रोकने पर राजनीति होती है। इस साल के पंचायत चुनाव में इस साल के पंचायत चुनाव में उनसठ पार्टी कार्यकर्ताओं की मौत हो गई। जब से पश्चिम बंगाल की सीएम Mamata Banerjee 2011 से सत्ता में आई है, तब से पूरे बंगाल में महिलाओं के खिलाफ अत्याचार हो रहे हैं। जगह-जगह इस तरीके की चीजें होती हैं, राज्य में दंगे होते हैं। अपनी छवि बनाने के लिए ये लोग आज पूछ रहे हैं पीएम Modi से कि मणिपुर मुद्दे पर वो खामोश क्यों हैं। किसी ने सच ही कहा है, गूंगे निकल पड़े हैं जुबां की तलाश में। सरकार के खिलाफ ये साजिश तो देखिए। राजस्थान, पश्चिम बंगाल और छत्तीसगढ़ की घटनाओं पर बहरा और खामोश विपक्ष आज मणिपुर के बारे में बात करता है। साथ ही उन्होंने मालदा की उस घटना का भी जिक्र किया जहां पर दो महिलाओं को निर्वस्त्र करके भीड़ के सामने उन्हें बेरहमी से पीटा जाता है। इसके बावजूद इस पर ना तो पुलिस प्रशासन एक्शन लेती है तुरंत और ना ही Mamata Banerjee के द्वारा इसको लेकर के कोई संज्ञान लिया जाता है। साथ ही उन्होंने राजस्थान, छत्तीसगढ़ और पश्चिम बंगाल के बारे में याद दिलाते हुए कहा कि शायद मणिपुर का लोकेशन तो विपक्ष को मिल गया, लेकिन जो तीनों राज्य हैं राजस्थान, छत्तीसगढ़ और इसी के साथ ही पश्चिम बंगाल, जहां पर घोर हिंसा देखने को मिलती है, शायद विपक्ष का जीपीएस लोकेशन नहीं मिल पा रहा है, जिसकी वजह से ये इन राज्यों के बारे में बोल ही नहीं पा रहे हैं। इसी के साथ ही locket chatterjee ने न सिर्फ ममता सरकार पर हमला बोला बल्कि विपक्ष को लेकर के भी निशाना साधा। उन्होंने इंडिया अलायंस गठबंधन पर तीखा हमला बोला, कहा कि सीपीएम, TMC सब एक दूसरे का हाथ पकड़ करके रहते हैं। जब वो दिल्ली से सत्र के बाद चले जाएंगे तो वो कैट हो जाएंगे। अभी मैं देखती हूं कि TMC वाम दलों को मिठाई खिला रही है। अधीर दा, आपके बहुत से कार्यकर्ताओं की हत्या हुई है, लेकिन यहां पर आकर एक दूसरे को मिठाई खिलाते हैं। वो कार्यकर्ता कहां जाएंगे? ये लोकतंत्र के लिए दुर्भाग्यपूर्ण है। इनको पता है कि हम तो डूबेंगे सनम, तुमको भी साथ लेकर डूबेंगे। आपको बता दें कि पश्चिम बंगाल के पंचायत चुनाव में भारी हिंसा देखने को मिली थी और हिंसा के दौरान न सिर्फ BJP के कार्यकर्ता घायल हुए बल्कि Congress के भी कई सारे कार्यकर्ता घायल हुए थे और इसको लेकर के लगातार Congress के सांसद adhir ranjan chowdhury जो हैं वो आवाज उठा रहे थे, ममता सरकार के खिलाफ बोलते हुए भी नजर आए थे। और इसके बावजूद जो नफरत की बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने वाले राहुल गांधी हैं, उन्होंने पश्चिम बंगाल में हुई इस हिंसा के बारे में एक शब्द नहीं कहा था, एक भी सोशल मीडिया पर पोस्ट तक नहीं किया था।
ऐसे में सवाल उठता है कि क्या ये वही विपक्ष है जो कि मणिपुर के मुद्दे को लेकर के इस वक्त लगातार आग बबूला हो रही है, सरकार से सवाल पूछ रही है और इन्हें जनता का ख्याल सता रहा है। लेकिन जब यही घटनाएं राजस्थान में होती है, बिहार में होती है और इसी के साथ ही छत्तीसगढ़ या फिर अन्य स्टेट में होती है जहां पर विपक्षी दल सत्ता में है, तब आखिर ये लोग खामोश क्यों हो जाते हैं। वहीं दूसरी बड़ी खबर की बात करें तो मणिपुर के 40 विधायकों ने बुधवार को पीएम Modi को चिट्ठी लिखी है, जिसमें उन्होंने अपनी छह मांगों को रखा है। इसमें मणिपुर में NRC लागू करने, उग्रवादियों से हथियार वापस लेने और शांति वार्ता की पहल भी शामिल है। वहीं विशेष विधानसभा सत्र की मांग को लेकर सैकड़ों महिलाओं ने बुधवार रात करीब साढ़े नौ बजे इम्फाल से किसतपद और इसी के साथ ही किसमंथोंग और क्विनथेल और इम्फाल पूर्वी जिले के वांगखेई और कोंगबा में मशाल जुलूस भी निकाला। उधर स्थानीय पुलिस और असम राइफल सामने सामने हो चुके हैं। दोनों के बीच टकराव बढ़ चुका है। दोनों के बीच बहस के कई वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आ चुके हैं। इस बीच आपको हम ये बता दें कि आखिर 40 विधायकों ने प्रधानमंत्री Modi के सामने कौन सी छह मांग रखी है। दरअसल पहली जो मांग है इसमें वो ये है कि उपद्रवियों से हथियार वापस लिए जाए। दरअसल सुरक्षा बलों की साधारण तैनाती काफी नहीं है। हिंसा को रोकने के लिए उपद्रवियों से हथियार वापसी बेहद जरूरी है। कई खबरें आई हैं जब किसान खेतों में काम करने बाहर गए और ऊंचाई पर बैठे लोगों ने उन पर गोलियां चला दी। इन घटनाओं में अत्याधुनिक हथियार, स्नाइपर, राइफल और रॉकेट ग्रेनेड इस्तेमाल किए गए हैं। कई बार ये घटनाएं केंद्रीय सुरक्षा बलों की मौजूदगी में तक देखने को मिली है और वे कुछ नहीं कर पाए। उनसे उन लोगों को भरोसा कम हुआ और गुस्सा ज्यादा बढ़ा है। इसी के साथ ही असम राइफल्स को हटाकर उनकी जगह राज्य और सेंट्रल फोर्स को तैनात किया जाए ताकि शांति बहाल हो सके। इसी के साथ ही जो दूसरी मांग है वो है सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन की वापसी। यानी बता दें, यानी 30 कुकी समुदाय के 25 समूहों के साथ 2008 में हुए सस्पेंशन ऑफ ऑपरेशन के समझौते को वापस लिया जाए, क्योंकि यहां नियमों का उल्लंघन किया गया है। राज्य में हथियारों और गोला बारूद समेत बड़े पैमाने पर विदेशी घुसपैठ हुई है। इनके सोर्स और फंडिंग की जांच की जाए ताकि ये पता चल सके कि पिछले तीन महीनों से संघर्ष कैसे चल रहा है और यहां हथियार कैसे पहुंच रहे हैं। वहीं तीसरी और सबसे अहम मांग है NRC को लागू करना। बता दें कि संघर्ष को रोकने के लिए इस मुद्दे को राजनीतिक रूप से देखा जाना चाहिए। कई ऑप्शंस हैं, उनमें से एक मणिपुर के मूल निवासियों के लिए नेशनल रजिस्टर ऑफ सिटीजन्स को जल्द लागू किया जा सकता है। अप्रवासियों में बायोमेट्रिक रजिस्ट्रेशन की जो शुरुआत हुई है उसे और मजबूती दी जाए। इसी के साथ ही चौथी मांग, अलग प्रशासन नहीं, ये एक सबसे मजबूत और महत्वपूर्ण पॉइंट है जिसे जरूर उठाया जाना चाहिए। I T एफ कुकी की मांग पर राज्य में अलग प्रशासन किसी भी हालत में स्वीकार नहीं है। इसी के साथ ही पांचवा, ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिलिंग की शक्तियां बढ़ाई जाए। बता दें, सभी समुदायों पर भरोसा दिलाने के लिए ऑटोनॉमस डिस्ट्रिक्ट काउंसिलिंग यानी कि एडीसी को मजबूत करें। हिल एरिया कमेटी और छह एडीसी के लिए नियमित चुनाव पर विचार कर सकते हैं। इसी के साथ ही छठवां अहम, शांति वार्ता की पहल। इन पांच बातों के पूरा होने के बाद आवश्यक शांति वार्ता शुरू की जा सकती है और चल रहे संकट का एक परमानेंट सोल्यूशन निकाला जा सकता है। तो ये मांगे 40 विधायकों के द्वारा प्रधानमंत्री Modi को खत के रूप में दी गई है। फिलहाल इस खबर को लेकर के आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।